भक्तों की कश्टों का जहां होता है शणभर्मी निवारण जिनकी दर्बार में पूर्ण होती है हर्मनो कामना जिनके दर्शन मात्र से होती है समस्त दुख दू ऐसा है जगजनली आदी शक्ति मामनसा देवी का मावन स्वरू जो भी सच्छे भाव से माता की उपासना करती है मा उनको कभी निराश नहीं करती मन्शा शब्द का अर्थ ही इक्छा है मानो देवी स्वयम ही आपकी हर इक्चाप पूरी कर रही है मा का सौम्य स्वरूप अतिमन भावन है देव भूमी उत्राखंड के हरे भरे शिवालिक परवत की श्रिंखलाओं के बीच में विराजमान बिल्व परवत वासिनी मा मनसा देवी का अलाकिक मंदिर अत्याधिक विशाल है दिवारों पर देवी देवताओं की अध्वुत कलाकृतियां इस धाम को अतिशोभनिय बना लीती है भक्त कभी पैदल तो कभी मनसा देवी उड़न खटोला पर मा के धाम आती है मंदिर में प्रवेश्ट के साथ मा के पावन दर्शन से मन प्रसन हो जाता है पंच भुजाओं वाली मा आदी शक्ती मानों हर और अपने प्रकाश की छटा बिखे रही हो मान्यता है कि यहाँ पवित्र धागा बांधने से भक्तों की हर मुराद पूरी होती है जितनी पावन और अद्भुत इस मंदिर की छवी है उतनी ही प्राचीन इस्थाम की पावन कथा कथाओं के अनुसार जिस स्थान पर आज मा मंसा देवी का मंदिर है यहाँ पर सती माता का मन गिरा था जिस कारण इस मंदिर को पहले मा सती के मंदिर के नाम से जाना जाता था यहां देवी सर्प तथा कमल पर विराजित हैं कहते हैं कि साथ नाग उनके रक्षण में सदय विद्यमान है उनकी गोद में उनके पत्र आस्तिक विराजमान है कई वर्षों से अपने भीतर भक्ती और विश्वास को समेटे यह मंदिर आज भी श्रद धालूं की आस्ता का मुख्य केंद्र बना हुआ है